आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, प्रश्न है गेहूं का काला रस्ट उत्पन्न होता है। तो दोस्तों हमें बताना है कि जो गेहूं का काला रस्ट है यह रोग किसके द्वारा उत्पन्न होता है। पहला विकल्प है यीस्ट द्वारा, दूसरा है पक्सीनिया द्वारा, तीसरा है पेनिसिलियम द्वारा और चौथा है राइजोपस द्वारा। ठीक है, तो दोस्तों जो क्या होता है, पक्सीनिया होता है। ठीक है, क्या होता है, जो पक्सीनिया होता है, पक्सीनिया की जो ग्रेमिनिस, ठीक है, पक्सीनिया ग्रेमिनिस जो है, ठीक है, यह क्या है, एक कवक की प्रजाति है और कवक के वर्ग बेसिडियोमाइसिटीज का यह सदस्य होता है। ठीक है, किसका सदस्य होता है, बेसिडियोमाइसिटीज का जो है यह सदस्य होता है। ठीक है, कौन, पक्सीनिया ग्रेमिनिस। और यही क्या करता है, गेहूं में, ठीक है, काला रस्ट रोग उत्पन्न करता है। ठीक है, क्या करता है, गेहूं में काला रस्ट रोग उत्पन्न करता है। तो अगर हम यहाँ पर बात करें विकल्पों की, तो पहला है यीस्ट द्वारा। तो दोस्तों यीस्ट जो है यह क्या होता है, एक कोशिकीय कवक होता है। ठीक है, और यह रोग उत्पन्न नहीं करता है और इसका उपयोग इथेनॉल के उत्पादन में किया जाता है। पक्सीनिया जो है यही क्या करता है, गेहूं में काला रस्ट रोग उत्पन्न करता है। तीसरा है पेनिसिलियम। तो दोस्तों पेनिसिलियम जो यह भी एक कवक की प्रजाति है और एस्कोमाइ कवकों के वर्ग एस्कोमाइसिटीज का सदस्य होता है और यह इसका उपयोग प्रतिजैविक उत्पन्न करने में किया जाता है। यह क्या करता है, प्रतिजैविक उत्पन्न करता है। और राइजोपस जो है यह क्या कहलाता है, ब्रेड मोल्ड कहलाता है, क्योंकि यह ब्रेड पर उगने वाली कवक होती है। तो यहाँ पर हमारा सही उत्तर है दूसरा विकल्प। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।